भाई साहब जब रात के डेढ़ बजे शूट करो ना तो कुछ ऐसी हालत हो जाती है। देख रहे हो तुम्हारे लिए क्या करना पड़ता है। डीप ब्रीथिंग करो, एकदम नेचुरल टेक दे, एकदम वन टू थ्री गो करके। और भाई साहब लैपटॉप वाले चैनल पे tuf आएगा नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अभी अपने थोड़े दिन पहले ना Asus TUF का 2050 वाला लैपटॉप review करा था। लोग कह रहे हैं भाई साहब कहाँ 4000 सीरीज चल रही है, कहाँ 2050 दिखा रहे हैं। मैंने कहा जैसे लॉन्च होगा जरूर review करेंगे। अभी 17 तारीख को इनका लॉन्च हुआ था। और भाई साहब तुम्हारे लैपटॉप वाले भैया के चैनल पे tuf review ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। तो आज हमारे पास है tuf 2023 Ryzen 9 वाला वेरिएंट है 4050 के साथ, और ये 1,35,000 पे लॉन्च हुआ है। देखो महंगी वाली आइटम है, वीडियो छोड़ के जाना, सब देख के जाना, सबको दिखाऊंगा। तो ये अच्छाइयां और बुराइयां दोनों के साथ आता है। और इसके साथ साथ intel वाले वेरिएंट भी लॉन्च हुआ है, जो एफ सीरीज होती है हमारे tuf की f15 f17, तो वो वाले भी हम review करने की कोशिश करेंगे आज। इसके बारे में सब जानते हैं। tuf वाला लोगो, फुल प्यार वाली बातचीत, डब्बा खोल लेते हैं। तो यहाँ पे मिल जाता है ऐसा बॉक्स हमारे को, tuf का लोगो बन रखा है, लोगो वही सेम है जैसा लास्ट ईयर वाला था। और भाई इसके अंदर से मिल जाता है हमारे को बड़ा सा 17 इंच का लैपटॉप, क्योंकि A17 series है, जो 15 सीरीज होती है वो 15 इंच वाली होती है। और यहाँ पे थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत ले लो। और इन्होंने इस बार यार इसमें भी स्टिकर लगा के दिए, पहले तो दे रहे थे यार। और एक यहाँ पे पावर कॉर्ड, और यहाँ मिल जाएगा हमारे को 240 वॉट का पावर अडाप्टर। और जिनको ना tuf के वेरिएंट्स के बारे में नहीं पता, इसके अंदर ए सीरीज आती है और एफ सीरीज आती है। एफ सीरीज वाली intel वाली होती है, उसके अंदर भी आपको 15 और 17 मिलेगा। ये हमारी ए सीरीज है जो AMD Ryzen processor के साथ आती है, इसके अंदर भी 15 और 17 मिलेगा। और ये जो 15 और 17 है, इसके अंदर साइज का फर्क है। 15 वाले में 15.6 इंचेस के लैपटॉप आते हैं, 17 में 17.3 इंचेस के लैपटॉप आते हैं। तो जिसको बड़ा पसंद है वो 17 ले। और भाई यहाँ पे लैपटॉप की लुक्स में ऐसा कोई खास ज्यादा चेंज नहीं है। यहाँ पे tuf का लोगो राइट साइड में इस तरफ कर दिया है, इधर tuf gaming लिखा है और उसके बारे में थोड़ी बहुत यहाँ पे इंफॉर्मेशन छाप रखी है। साइड में चार कोनों में छोटे छोटे से कुछ डिजाइन बना रखे हैं जो ऊपर उभरे हुए हैं। और ये जो लैपटॉप हमारा मेटल बिल्ड में है, टॉप लिड इसकी और टॉप लिड फ्लेक्स कुछ ऐसा ज्यादा नहीं है। और यहाँ पे जो इसका इंटीरियर का फ्लेक्स भी है वो भी ऐसा कोई ज्यादा नहीं है, मतलब बिल्ड क्वालिटी tuf है तो स्टर्डी तो होगी ना। और यहाँ पे लैपटॉप का ना वेट डिस्ट्रीब्यूशन सही नहीं है, एक हाथ से लैपटॉप की लिड ओपन नहीं होती और अंदर से सारा का सारा प्लास्टिक बिल्ड में। वैसे जो इसके हिंजेस हैं वो स्टेबल है, एज सच कोई स्क्रीन वॉबल नहीं है। और इंटीरियर में भी साइड में लिख रखा कॉशन लिख रखा भाई साहब, हाई फ्रेम रेट जोन, देख के कितने फ्रेम रेट देगा सब दिखाएंगे आपको। <laughs> बाकी यहाँ पे सारी ब्रांडिंग ब्रांडिंग हो रखी है। और यहाँ पे दे रखा है यूएसबी 4 का स्टिकर 40 जीबीपीएस। ये मैं आपको पोर्ट्स वाले सेक्शन में बताता हूँ अभी क्या सीन है। और पीछे से लैपटॉप कुछ हमारा यहाँ पे कुछ इस तरीके का पैटर्न बन रखा है, नीचे की प्लास्टिक पे और ऊपर इनटेक के वेंट्स हैं। इस बार वेंट्स में खुला खुला माहौल है थोड़ा, बाकी thermals की बात भी करेंगे। और यहाँ पे लेफ्ट और राइट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट दे रखे हैं और पीछे की साइड में भी हमारे को एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाएंगे। और कीबोर्ड के ऊपर भी यहाँ पे हमारे को एक छोटे मोटे एयर इनटेक के वेंट्स मिल जाते हैं, हवा अंदर बाहर फुल। और भाई इस लैपटॉप का वेट हैवियर साइड है, 2.6 केजीज का लैपटॉप है ये, तो कंधों पे जिम्मेदारियों के साथ साथ लैपटॉप का बोझ भी आएगा।
Emotional damage.
इसके अंदर हमारे को मिलता है AMD Ryzen 9 7940HS processor, जो हमारा 8 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। और साथ में मिलता है RTX 4050 और मैक्सड आउट वाला है, 140 what TGBS की 6 जीबी वाला ग्राफिक कार्ड है, DDR5 RAM मिल जाएगी 16 जीबी डुअल चैनल में। और यहाँ पे 1 टीबी की जेन 4 SSD मिल जाएगी जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने, और साथ में WiFi 6 and Bluetooth version 5.2। और इसके अंदर हमारे को मिलता है दो रैम के स्लॉट, जिसको आप मैक्सिमम 32 जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो, और दो ही SSD के स्लॉट है जिसके अंदर आप मैक्सिमम दो टीबी की जेन 4 वाली SSD लगा सकते हो। मेरे को वैसे उम्मीद थी 2023 में जिस प्राइस पॉइंट पे आता है जेन 5 SSD का सपोर्ट होना चाहिए था, भले जेन 4 ना देते बट आपका क्या मानना बताना मेरे को। और इसके साथ साथ में दूसरे वेरिएंट्स भी लॉन्च हुए हैं, जो इंडिया में तो a17 के साथ 4050 आया, 4060 और 4070 भी लिस्टेड नहीं है, लेकिन a15 के साथ हमारे को दोनों वेरिएंट मिलते हैं, 4060 के साथ भी, 4050 के साथ भी, और साथ में एफ सीरीज में भी हमारे को 13 जनरेशन प्रोसेसर के साथ प्लस 12 जनरेशन प्रोसेसर के साथ 4000 सीरीज के जीपीयू मिलेंगे। वो हम आगे अरेंज करके धीरे धीरे review करते रहेंगे। थोड़ा सा पेशेंस रखना लैपटॉप के लिए, बहुत मोबाइल वाला हिसाब नहीं है भाई साहब कि एकदम आया और कर दिया एक ही वेरिएंट। और भाई इस लैपटॉप के अंदर मिलता है हमारे को फुल साइज का कीबोर्ड। इतना चौड़ा लैपटॉप है तो भाई फुल साइज का तो बनता है। और कीबोर्ड की फील वही है जो लास्ट जनरेशन वाले लैपटॉप की नहीं थी, बिल्कुल वैसी है, सेम वही डब्ल्यू एस डी थोड़ा सा हाईलाइटेड सा है। और ये सिंगल जोन वाला कीबोर्ड है, एक जोन में ही आर जी बी इसकी चेंज हो जाती है। एंड यहाँ पे आर्मरी क्रेट के अंदर जाके हम इसकी लाइटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं, कुछ इफेक्ट्स वगैरह हमारे को यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे ब्रीदिंग, स्ट्रोबिंग, कलर साइकिल वगैरह। और एक स्टैटिक इफेक्ट भी है, स्टैटिक के अंदर कोई भी कलर आपको लगाना वो आप यहाँ पे लगा सकते हो। और इसके कीबोर्ड की लाइट की ब्राइटनेस भी चेंज कर सकते हैं F N plus F two F three से, और इसकी लाइट को हम यहाँ पे ऑफ भी कर सकते हैं। और यहाँ पे भाई ट्रैक पैड का साइज मेरे को बढ़िया लगा, रेक्टेंगुलर सा ट्रैक पैड है और साइड में tuf की ब्रांडिंग हो रखी है और चलाने में बढ़िया है, फुली क्लिकेबल वाला है, मल्टी जेस्चर वगैरह को सपोर्ट करता है। ट्रैक पैड लास्ट जनरेशन वाले से थोड़ा सा बेटर मेरे को लगा। एंड भाई इस बार पोर्ट्स के मामले में tuf में डिसअपॉइंटमेंट नहीं है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आए दुनिया भर के पोर्ट है। सबसे पहले power input port, R J forty five LAN port, H D M I two point one का पोर्ट। और जिसको भी कंफ्यूजन है एच डी एम आई का वर्जन को लेके क्या है क्या नहीं है, तो एक चार्ट आ रहा होगा आपके सामने, उसके अंदर कौन सा वर्जन कितना मैक्सिमम आउटपुट सपोर्ट करता है, साथ में कितना मैक्सिमम फ्रेम रेट, तो वो आप देख सकते हो। और बाकी यहाँ पे दो यूएसबी सी वाले पोर्ट मिल जाते हैं, जिसमें से भाई एक यूएसबी 4 वाला है, यानी कि 40 जीबीपीएस वाला पोर्ट। थंडरबोल्ट 4 पोर्ट नहीं है, थंडरबोल्ट AMD नाम इसलिए यूज नहीं कर सकता क्योंकि वो intel वालों ने अपने नाम पर रजिस्टर करवा रखा है, तो इन्होंने यूएसबी 4 दे दिया। लेकिन ये थंडरबोल्ट 4 पोर्ट में और यूएसबी 4 पोर्ट में ना थोड़ी सी कंफ्यूजन हमेशा रहती है। जैसे डिस्प्ले आउटपुट, डिस्प्ले आउटपुट ये सपोर्ट करता है, यहाँ पे यूएसबी 4 पोर्ट से आईजीपीयू से आउटपुट मिलता है, लेकिन इस वाले पोर्ट से कोई भी पीडी सपोर्ट नहीं है, लेकिन फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर ये करेगा। फिर आता है अगला टाइप सी पोर्ट, जो कि हमारा यूएसबी 3.2 जेन 2 वाला है, जो कि पावर डिलीवरी को भी सपोर्ट करता है 100 वॉट वाली, और साथ में डिस्प्ले पोर्ट 1.4 को भी सपोर्ट करता है। तो यानी कि एचडीएमआई से भी आउटपुट ले लो, यूएसबी 4 से भी ले लो, और साथ में एक और टाइप सी से भी ले लो, एकदम तीन डिस्प्ले और एक लैपटॉप की डिस्प्ले, डिस्प्ले डिस्प्ले। और आखिरी में एक यूएसबी 3.2 जेन 1 टाइप ए पोर्ट मिल जाता है और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। और जो इसमें एचडीएमआई पोर्ट है ना, उससे आपको RTX 4050 से आउटपुट मिलेगा। और जो दूसरा टाइप सी पोर्ट है जो पीडी सपोर्ट करता है, इससे डिस्प्ले आउटपुट RTX 4050 से मिलता है। उसके अलावा राइट साइड में केंसिंगटन लॉक मिल जाएगा और एक यूएसबी 3.2 जेन 1 टाइप ए पोर्ट। और अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की डिसअपॉइंटमेंट की, जो है इसकी डिस्प्ले। भाई एक तो 1080p वाली डिस्प्ले है, एक लाख पैंतीस हजार के प्राइस पॉइंट में मैं एक्सपेक्ट कर रहा था 1440p display होती, या अगर 1080p देनी थी तो 1200p वाली डिस्प्ले दे देते। और ये हमारा आईपीएस लेवल पैनल है और साथ में 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। और कलर एक्यूरेसी के मामले में भी अच्छा नहीं है, 45% एनटीएससी मिलती है, साथ में 250 निट्स की ब्राइटनेस जो ज्यादातर सारे tuf के मॉडल में हमारे को मिलती है वही इसके अंदर है। तो भाई यहाँ पे डिस्प्ले बेसिक वाली है, लाइक आप कंटेंट वगैरह देखना हो, यूट्यूब वगैरह आप देखते हो, ओटीटी वगैरह देखते हो, उसके लिए ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा अच्छी डिस्प्ले नहीं कहेंगे। बट अगर आप सोच रहे हो कि कलर एक्यूरेसी आपको अच्छी मिल जाएगी, अगर आप फोटोशॉप वगैरह चलाते हो, वीडियो एडिटिंग करते हो, तो वो वाले टास्क इसकी डिस्प्ले अच्छे नहीं करवाएगी क्योंकि कलर एक्यूरेट नहीं है, आपको सेपरेट मॉनिटर लेना पड़ेगा। और भाई जहां तक मुझे उम्मीद है ना इस लैपटॉप का प्राइस कम होगा, ये अभी ना इसका लॉन्च प्राइस बहुत ज्यादा डाल दिया, तो अभी आप अपनी बाइंग चॉइस मत बनाना, अभी आप सिर्फ नॉलेज लो, बाद में जब बढ़िया सेल वेल आएगी तब लेना एकदम लैपटॉप। एंड यस 2023 चल रहा है तो मक्स स्विच के साथ सारे लैपटॉप आते हैं, इसके अंदर ही मक्स स्विच मिलता है, इसके आर्मरी ग्रेड सॉफ्टवेयर में जाके हम चेंज कर सकते हैं उसको। और मक्स स्विच के बारे में जिसको नहीं पता, थोड़ा सा आइडिया दे दूं, हम इसकी इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट चेंज कर सकते हैं फ्रॉम आईजीपीयू टू ईजीपीयू या फिर ईजीपीयू से लेकर आईजीपीयू। उसका फायदा क्या होता है, अगर आप आईजीपीयू मोड पे हो तो ज्यादा बैटरी बैकअप मिलता है और नॉर्मल टास्क के लिए आईजीपीयू वाला मोड सही है। लेकिन कभी आप gaming कर रहे हो या फिर आप हाई एंड टास्क कर रहे हो, जैसे वीडियो एडिटिंग वगैरह कर रहे हो, तो आप ईजीपीयू के थ्रू आउटपुट लो, क्योंकि फिर आपका आईजीपीयू यूज नहीं होगा, यानी कि प्रोसेसर पे सारा लोड नहीं पड़ेगा, ग्राफिक कार्ड ही आपकी डिस्प्ले रेंडर करता है, तो उससे performance बेटर मिलती है। बाकी डिटेल में बहुत वीडियोस है, बहुत सारे आर्टिकल है, ऑनलाइन पढ़ लेना।
और भाई यहाँ पे लैपटॉप का वेबकैम भी 720p वाला है, 1080p वाला होना चाहिए था 2023 के हिसाब से। बाकी माइक की क्वालिटी कैसी लगी, सामने डुअल एरे माइक्रोफोन मिल जाएंगे सामने की तरफ वेबकैम के लेफ्ट राइट में। और ये क्वालिटी है, ये आवाज है जो है, फटाफट बताओ मेरे को।
स्पीकर में भी कोई इंप्रूवमेंट नहीं है, वही लास्ट टाइम वाले जैसे स्पीकर है, दो दो वॉट के दो स्पीकर है डाउन फायरिंग वाले। और स्पीकर की क्वालिटी मैं कहूंगा डिसेंट है, बहुत ज्यादा अच्छी भी नहीं कहेंगे, बहुत ही बेकार भी नहीं कहेंगे, नॉर्मल नॉर्मल सी आवाज है। और भाई टफ सीरीज का बेस्ट पार्ट लगता है इसका बैटरी, 90 वॉट आवर की बैटरी मिलती है और उसके अंदर बैकअप आराम से पांच छह घंटे का दे जाता है। लेकिन उसमें पांच छह घंटे का बैकअप हमारे को कैसे मिला, क्योंकि उसमें स्क्रीन ब्राइटनेस हम थोड़ी कम कर लेते हैं, कीबोर्ड लाइट ऑफ कर देते हैं और आईजीपी मोड पे यूज करते हैं। बाकी पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा, आपकी यूसेज कैसी है उसके हिसाब से बैटरी बैकअप ऊपर नीचे हो सकता है। 90 वॉट आवर की बैटरी है तो Gaming Laptop के हिसाब से बढ़िया है। और वैसा अब बात कर लेते हैं इसकी performance की। यहाँ पे Ryzen 9 के हिसाब से जो मेरे को उम्मीदें थी, 7000 सीरीज का प्रोसेसर जो आया वहां पे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करके देगा। आप नंबर पे नजर मारो, सिनेबेंच R23 के स्कोर्स आपके सामने 17,500 के आसपास multi core and 1800 single core. और ये हमारे गीकबेंच 6 के स्कोर्स है, इसके अंदर भी 11,700 multi core and 2500 single core. बाकी RTX 4050 है तो भाई 3000 के आसपास ब्लेंडर बेंचमार्क का स्कोर जाना ही जाना था। और ये क्रॉस मार्क के स्कोर्स है, लैपटॉप कंपैरिजन के लिए काफी काम आ जाते हैं। और यहाँ पे थ्री डी मार्क टाइम्स फाइव के स्कोर्स है जो वीडियो पॉज करके आप देख सकते हो। और ये हमारा पीसी मार्क 10 का स्कोर जो कि अच्छा खासा 8182 निकल गया। तो यहाँ पे रियल लाइफ performance की बात कर लेते हैं। मैंने इसके अंदर ना फोर के वीडियो एडिटिंग करके देखी थी, बढ़िया मक्खन एक्सपीरियंस देता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप एक स्टूडेंट हो, कोडिंग वोडिंग के लिए लैपटॉप चाहिए तो वो वाली performance अच्छी मिल जाएगी, क्योंकि लैपटॉप का प्रोसेसर अच्छा खासा पावरफुल है। एंड यहाँ पे थ्री डी मॉडलिंग, रेंडरिंग, आर्किटेक्चर वाले काम करने हैं वो भी अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि छह जीबी का ग्राफिक कार्ड है। एंड इसको नापने के लिए ब्लेंडर बेंचमार्क दिए तीन हजार के आसपास स्कोर है, बढ़िया स्कोर होता है। अगर ढाई हजार से नीचे स्कोर आ रहा है ना तो वो बेकार माना जाता है, अगर ढाई हजार से ऊपर है तो बढ़िया करवा देगा काम, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी तो महंगा लैपटॉप लोगे तो उसमें और बेटर अच्छा काम होगा और स्मूथ होगा, इसके अंदर भी सारे काम हो जाएंगे। बाकी म्यूजिक प्रोडक्शन हो या लाइव स्ट्रीमिंग करनी हो या कोई भी ऐसे काम, मतलब सारे काम इस लैपटॉप पे बढ़िया हो जाएंगे। और मेनली है gaming की performance, गेम टेस्ट पे नजर मारो, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं और फिर बताता हूं आपको कि अभी के हिसाब से ये लैपटॉप आपके लिए कैसा है कैसा नहीं। सबसे पहले हम टेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे वैलोरेंट, जो कि हमारा सीपीयू इंटेंसिव गेम है। सीपीयू की ताकत का अंदाजा लगा ले, टेन एटी पे टेस्ट हो रहे हैं सारे गेम, और हम यहाँ पे इसको टेस्ट कर रहे हैं हाई सेटिंग्स पे, क्योंकि भाई साहब Ryzen 9 लगा है इसके अंदर, और बाकी सेटिंग्स आप स्क्रीन पे देख ही सकते हो। और यहाँ पे भाई हमारे को 300, 350 fps के आसपास मिल रहे थे और समटाइम्स बिलो 300 भी। मेरे को उम्मीद थोड़ी सी ज्यादा थी, क्योंकि Ryzen 9 है ना इसके अंदर, और 9 लगते थोड़ी सी उम्मीदें ज्यादा जाती हैं। अगर हम intel से कंपेयर करते हैं ना और इसकी performance देखते हैं तो intel के आई फाइव में भी अच्छी खासी performance मिल जाती है। उसके बाद सीओडी वॉरजोन 2.0 और 1080p पे टेस्ट हो रहा है। यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है एक्सट्रीम पे और कोई भी अपस्केलिंग नहीं है, यानी कि कोई भी डीएलएसएस वगैरह नहीं है। एंड भाई यहाँ पे हमारे को 65 टू 70 fps के आसपास मिल रहा है, जो कि ठीक है इसके ग्राफिक कार्ड के हिसाब से 40 50 है और 40 50 का एक कंफ्यूजन चल रहा है लोगों के दिमाग में, वो भी अगले गेम में आपका कंफ्यूजन दूर करता हूँ। और यहाँ पे अगर आपको इससे ज्यादा फ्रेम रेट चाहिए तो यहाँ पे डीएलएसएस वगैरह लगा के वो आप ले सकते हो। मैंने आपको रॉ performance दिखा दी। उसके बाद प्यारा हमारा gta v भाई साहब वेरी हाई सेटिंग्स पर इसको टेस्ट कर रहे हैं, वेरी हाई हाई का मिक्सचर जो हम यूज करते हैं। एंड यहाँ पे हमारे को आराम से 130 से लेके 150 fps के आसपास मिल रहा है। और हाँ, कंफ्यूजन की बात कर रहा था लास्ट प्रेडेटर वाली वीडियो में, बहुत कंफ्यूज थे लोग कि भैया 140 वॉट का 40 50 है और ये 70 80 90 वॉट तक मैक्सिमम जा रहा है, लेकिन performance अच्छी दे रहा है। तो भाई जो 4000 सीरीज है वो काफी एफिशिएंटली काम करती है, कम पावर ड्रॉ करती है, performance अच्छी देती है। और ज्यादा पावर ड्रॉ ना होने का एक रीजन भी है क्योंकि ग्राफिक कार्ड अभी बिल्कुल नए नए आए हैं, अभी आके सॉफ्टवेयर अपडेट्स वगैरह आएंगे, उसके बाद इनका फुल पोटेंशियल जब यूज होगा, और वो भी पुराने गेम्स में नहीं नए गेम्स में, तब एक्चुअल performance निकल के आएगी। तो बेसिकली ये फ्यूचर प्रूफ प्रोसेसर है। और बाकी सारे स्टैट्स आप देख सकते हो, 28 डिग्री रूम टेम्परेचर है, उसके हिसाब से अंडर 90 डिग्री thermals जा रहे हैं, जो कि डिसेंट साइड है। उसके बाद दूर का रोना छठा पार्ट हम यहाँ पे खेल रहे हैं फार क्राई 6, और यहाँ पे सेटिंग्स रखी है अल्ट्रा पे और कोई भी अपस्केलिंग नहीं है, यानी कि एफएसआर हमने रख रखा है ऑफ पे। और भाई वही उम्मीद थी 70 टू 80 fps के आसपास हमारे को यहाँ पे मिल जाएंगे। बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने, thermals इसके डिसेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। और gaming performance अच्छी होने का दूसरा हमारा रीजन है इसकी रैम, सिक्सटीन जीबी रैम है ना, वो भी DDR5, तो जबरदस्त performance दे ही देती है। उसके बाद RDR2 और यहाँ पे हम टेस्ट करें फेवर क्वालिटी, लाइक अल्ट्रा पे सारों को जमाना, लेकिन डीएलएसएस भाई साहब ऑफ रखा है यहाँ पे। एंड मैं प्रीडेटर वाली वीडियो में कह रहा था कि कोई ग्लिच है, इसके अंदर आप देख सकते हो 1080p में 60 टू 70 fps निकल के आ रहा है, उसके अंदर 30 35 आ रहे थे, कुछ गेम में ग्लिच हो गया होगा, तो यहाँ से 40 50 की performance का अंदाजा लगा सकते हो। 90 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है इसके अंदर और टेम्परेचर्स बढ़ चुके हैं क्योंकि गेम टेस्ट हो रहे हैं पिछले एक डेढ़ घंटे से, तो टेम्परेचर आपको राइज होता हुआ दिखेगा। बाकी कूलिंग पैड तो डेफिनेटली यूज करना ही पड़ेगा। और हाँ, क्लॉक स्पीड मिसिंग है यार सीपीयू की, जब भी amd के नए प्रोसेसर आते हैं ना तब एमएसआई आफ्टर बर्नर में कुछ ना कुछ ग्लिच तो जरूर आता है, तो सीपीयू क्लॉक स्पीड अभी दिखाई नहीं दे रही, बाद में अपडेट वगैरह आएंगे तो मोस्ट प्रोबेबली आ जाएगी फिर वो। उसके बाद टेस्ट करें स्पाइडरमैन मुरली भैया, 1080p पे टेस्ट हो रहा है। ग्राफिक सेटिंग रखी है यहाँ पे वेरी हाई, लेफ्ट साइड में डीएलएसएस और रे ट्रेसिंग ऑफ है, राइट साइड में डीएलएसएस को फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे रख दिया था मैंने। और भाई साहब performance का डिफरेंस साफ है। पहली बात तो यहाँ पे नॉर्मली वेरी हाई सेटिंग्स पे बढ़िया fps दे रहा है 70 टू 80 के आसपास, लेकिन अगर फ्रेम जनरेशन वाली बातचीत कर लोगे तो 100 प्लस लाइक 120 fps के आसपास मिलेंगे। और बहुत लोग पूछ रहे थे कि डीएलएसएस में और फ्रेम जनरेशन में एक्चुअल क्या फर्क है। फ्रेम जनरेशन के अंदर ना हमारे को एआई जनरेटेड फ्रेम्स मिलते हैं, जो RTX 4000 सीरीज का कार्ड ही कैपेबल है उन एआई फ्रेम्स को जनरेट करने में, इसलिए हमारे को ज्यादा फ्रेम रेट मिलते हैं। प्लस हमारा जो डीएलएसएस में रेजोल्यूशन बहुत गिर जाता था ना, इसके अंदर उतना रेजोल्यूशन नहीं गिरता कि आपको पता लगे कि हाँ पिक्सेलेटेड दिखाई दे रहा है कुछ है। तो भाई साहब लेटेस्ट जनरेशन वाले लैपटॉप बाय करें जरूर जरूर, और performance देख के आ रही है बहुत बढ़िया। उसके बाद सेटिंग्स हमने रखी है सेम, लेकिन रे ट्रेसिंग कर दिया हमने ऑन। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में देख सकते हो डीएलएसएस ऑफ में 70 टू 80 लाइक समटाइम 60 fps भी मिल रहा है, और राइट साइड में हमारे को 40 से 50 fps एक्स्ट्रा मिल रहा है, जिससे आपको मिलेगा स्मूथ एक्सपीरियंस। और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने हैं। एंड लास्टली थोड़ी जान निकाल ले अपने सिस्टम की, प्रीसेट रखा है यहाँ पे, लाइक हाईएस्ट सेटिंग पे हम टेस्ट कर रहे हैं। एक तरफ डीएलएसएस और रे ट्रेसिंग ऑफ है, दूसरी तरफ हमारा डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे रखा है, रे ट्रेसिंग दोनों में ऑफ रखा है। और भाई यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में हमारे को 70 fps के आसपास मिल रहा है और राइट साइड में 120 प्लस। भाई ये फायदा है फ्रेम जनरेशन का, जो हमारे को RTX 4000 सीरीज के ग्राफिक्स कार्ड में ही मिल रही है। और आने वाले फ्यूचर में जितने गेम्स होंगे ना सबके अंदर डीएलएसएस 3 का सपोर्ट तो भाई आएगा आएगा। एंड यहाँ से आप साइबर पंक की performance देख सकते हो, अच्छी खासी performance निकाल के दे रहा है। उसके बाद मैंने सोचा लैपटॉप की चलो जान निकाल के देख लेते हैं। प्रीसेट अल्ट्रा पे, रे ट्रेसिंग भी अल्ट्रा पे दोनों में, लेकिन एक तरफ डीएलएसएस ऑफ है और एक तरफ फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे। एंड लेफ्ट साइड में डीएलएसएस जहां पे ऑफ है भाई बिल्कुल प्लेबल नहीं है। fps यहाँ पे 20 fps के आसपास आ रहे हैं। वहीं राइट साइड में फ्रेम जनरेशन क्वालिटी लगाने के बाद हमारे 50 टू 60 fps के आसपास आ रहे हैं, जो कि अच्छे खासे फ्रेम रेट है। तो यहाँ पे 4000 सीरीज के साथ आप फ्रेम जनरेशन लगा के बड़ी fps पे गेम खेल सकते हो, तगड़े गेम, वो भी अल्ट्रा प्रीसेट पे, साइबर पंक जैसे एकदम। तो भाई ये था इसका पूरा review tuf a17 का। और अभी की डेट में ना मैं कुछ ज्यादा कंपैरिजन वंपैरिजन नहीं कर रहा, मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा बाद में, पहले ज्यादा लैपटॉप हाथ से निकल जाने दो और प्राइसेस नॉर्मल हो जाने दो। और यहीं पे बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की, एक लाख पैंतीस हजार का। इसी प्राइस पॉइंट पे आपको इससे बेटर प्रोसेसर, इससे बेटर जीपीयू वाले लैपटॉप मिल रहे हैं, तो डेफिनेटली कंपनी इसका प्राइस डाउन करेगी करेगी बाद में। ये अभी लॉन्च प्राइस है और लैपटॉप में उल्टा होता है कि पहले लॉन्च प्राइस ज्यादा होता है और बाद में प्राइस कम हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर आप एक लाख तीस हजार, एक लाख चालीस हजार के हिसाब से लैपटॉप सोच रहे हो ना, तो अभी वेट कर लो, बहुत सारे अच्छे अच्छे लैपटॉप आने वाले हैं और हो सकता है इसका रेट भी कम हो जाए, तो बाद में कंसीडर करना नहीं करना वो मैं बाद में बताऊंगा। और अभी रिसेंटली हमने 4000 सीरीज के लैपटॉप review करा, वो देखो, नॉलेज इकट्ठी करो, बाद में सितंबर अक्टूबर में सेल आएगी, तब सबसे बेस्ट टाइम होता है लैपटॉप लेने का। और बाकी लैपटॉप के बारे में बात करते हैं, लैपटॉप में देखो ऐसा कोई कमी नहीं है। अगर हम प्राइस वाला फैक्टर साइड में रख देते हैं, performance के मामले में बढ़िया है, पावर डिलीवरी हमारे को मिल जाती है, यूएसबी 4 का पोर्ट मिल जाता है, thermals आपने इसके देख लिए, एनवीडिया जी सिंक का सपोर्ट इसके अंदर मिलता है, लेकिन उसी के साथ साथ डिस्प्ले अच्छी नहीं है भाई। 2023 के हिसाब से डिस्प्ले हमारे को अच्छी मिलनी चाहिए थी, चाहे 1440 भी 100% एस आरजीबी होनी चाहिए थी, यहाँ पे बेसिक डिस्प्ले डाल के दी है, वो एक बिगेस्ट ड्रॉबैक है। उसके अलावा अगर प्राइस को उठा लेते हैं तो, तो अभी के लिए ये महंगा है, तो अभी अपनी बाइंग चॉइस मत बनाना। इस लैपटॉप का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से चेकआउट कर सकते हो। बाकी पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना और पहली बार आता तो सब्सक्राइब। एंड अगर और कोई लैपटॉप का review चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना। लैपटॉप के review करने में थोड़ी सी दिक्कत है, ऐसा नहीं है कि एकदम मिल जाता है, अरेंज करने पड़ते हैं, खरीदने पड़ते हैं, ब्रांड्स के आगे रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, तब जाके कहीं लैपटॉप आता है। हम कोशिश पूरी करेंगे, बाकी आपका सपोर्ट मिलता रहेगा तो बस हो गया। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।